हलो दोस्तों में रवी सैनी आप सभी का फिर जब श्लागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल गूर्मेनजर पर दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे वेस्ट बंगॉल हेल्थ रिक्विट्मेंट बोर्ड की जिनोनेक नोटिफिकेशन जारी किया जिसमें फूड कितनी क्वालिफिकेशन कितनी एज और क्या फीस आपको पेकरनी होगी सावेधन को बने के लिए और आगर बने से पहले मैं आपसे नवी दिन करूंगा कि आप हमारे चैनल पर नहीं आए तो आरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बैल आइकन को दोबाना नहीं भूले क्यो सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो रिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करा दूंगा यहां पर एडिविटिजमेंट नमबर जो दिया हुए आप देख सकते हैं इस आडिविटिजमेंट नमबर पर यह वरती हो रही है और श्लेस एफ एसो 46 ब्रैकिट वन स्सी एन 218 यह इनका एडिविटिजमेंट नमबर है इसमें जो आप अपलाई कर सकते हैं उसकी जो डेट है 21 जुलाई 218 तक इसमें आप अपलाई कर सकते हैं इसके जो एडिमिट कार्ड है और एक्जाम डेट है वो भी जारी नहीं हु चाहिए वह एकिस से लेकर शती साल की आपकी ऐस होनी चाहिए ओर एज रिलाक्सेशन जो दिया जाएगा वह गवर्मेंट के जो स्टेट गवर्मेंट से उसके नौंस के कोडिंग दिया जाएगा चाहली से जाएकि वह नहुजार से लेकर 40,500 तक इसमें दी जाएकि आपको चलान डाउनलोड करना होगा तो उसके बाद आप किसी भी प्रांच में जाके फीस जो है वह पे करके आप अपना जो चलान है वह समिट कर सकते हैं इसके अंदर जो क्वालिफिकेशन आपकी होने चाहिए वह यहां पर दी हुए आपके पास इन में से किसी एक डिग्र सब्सक्राइब कैनलोजी और दी टेकनलोजी और ट् останов करने शे masking कि अगरे Kenneth के बाद अगजी ज्यीक्जाश है अरे याव चौक की सब्सक्राइब नोटिफिकेशन देख सकते हैं इसमें सारी जानकरी आपको दी गई है किस तरह से आपको फोम बढ़ना है क्या को लिफिकेशन कितने फीस वह सब आप यहां पर भी इस नोटिफिकेशन में चेक कर सकते हैं नेक्स चलते हैं वेबसाइट पर यह आपको अप्लाई करने के इसमें फूड सेफटी ओफिसर आपका फूल नेम आपका मुबाइल नंबर कैटेगरी फीजिकल चैलेंज चैलेंज अगर आपको वह भी आरती है पिएच तो आप यहां से कितने परसेंट है या नो है तो आपको क्लिक करना है कैटेगरी कौन सी है आपकी यहां से जेंडर क नीचे डालना हो और सब्मिट कर देंगे तो आपका जो रेस्टेशन है वह हो जाएगा उसके बाद अपनी जो डोकुमेंट्स फोटोग्राफ्स आपको अप्लोड करने होंगे नेक्स स्टेब में जब आपको क्लियर कर लेंगे तो आपको चलान के मादम से अगर आप करना चाहते हैं फीस जमा तो आप वहां से चलान जो है वह डाउनलोड करके अपनी जो फीस है वह पे कर सकते हैं तो यह प्रोसीजर रहेगा आपके जो फोर्म है वह फिल करने का तो हमारे दोर बताई गए जानकर आपको कैसी लगए आप हमें वीडियो के कमेंट बोक्स में कमे बढ़े दोस्तों